नमस्कार दोस्तों ये राशी गरह गोचर पर आधारित भी होता है इसके आधार पर जातक के स्वास, वैवाहिक जीवन और प्रेम, धन धाने सम्रिदी और पडिवार और साथी वैफसाई के साथ ही नौक्री से जुड़ी जानकारी मिलती है वही आज के दिन में लोगों के लिए अच्छा और कुछ दियोगों के लिए बोरा परिनाम भी लेकर आता है आज का दिन बारा राशियों के जातक के लिए बिजनस, सेहच, संबंधी और साथी प्यार के लिए खास रहने वाला है तो चलिए आपको बताते हैं आज की बारा राशियों में क्या कुछ खास रहना वाला है और साथी शुरुवात करेंगे हम मेश राशी के साथ आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के चाहत तक आर्थिक मामलों में बहतर बने रहेंगे मित्रों से भेट होगी कला कौशल को बल मिलेगा किसी धार्मिक कारेक्रम में शामिल होंगे जिससे घर में खुशाली रहेगी नए कारे की शुरुवात के लिए समय अच्छा है चले आपको ग्राफिज के द्वारा बताते हैं कि मेश राशी के फाइदे नुकसान साथी शुब अंक और रंग के बारे में मेश राशी वाले जातक बैफसाई की यात्रा सफल रहेगी साथी नौकरी के सिलसले में भी जातक का पड़िश्रम करना चाहिए और साथी ये बताया जा रहा है कि पती पत्नी के बीच विबाद होने से पड़िवार का मोहल भी खराब हो सकता है घर के मंदिर में आप मोर पंक लगाए ये काफी महत पून बता गया है और साथी मेश राश्री का शुब अंक जो है वो चार है और साथी शुब रंग जो है वो पीला वही मेश राश्री के बाद बात करेंगे वरिश राश्री की और जानेंगे कैसे रहेगा वरिश राश्री वाले चातकों पेलिया आज का दिन आज का राशीफल बताता है कि आज इस राशी के ज्वाता घड़ में सुपसुधाओं की व्रिद्धी होगी इच्छुत वस्तु के प्राप्तिस की संभावना बनी रहेगी साथी शुबकारियों में भी रूची बनी रहेगी परिज़नों के साथ अनमेंद समय बताने से नए वैफसाईक संबन्द मजबूत होंगे आपके लिए कुछ खास करना चाहते हैं तो यह समय एकदम उच्छित आपके लिए होगा अपने आसपास की लोगों पर गुस्ता आ सकता है तो क्रोध पर कावू रखे और खर्च पर लियंत्रेश जरूर रखे यात्रा पर जाने से जरूर बचे चले आपको ग्राफिक्स के दुआरा बताते हैं कि व्रिशक राश्री के फाइदे नुकसा साथी शुब रंग और शाथी शुब अंक के बारे में व्रिश्रासी वाले ज्वातक को रुका हुआ धन देना पड़ेगा साथी ज्वातक सेहत के लिए परिशान रहने की उमीद बताई जा रही है सरकारी नौकडी की देशा में प्रयास जो होगा आपका आज का सफल रहेगा साथी घर में बना रहेगा दुख का मोखौल साथी बता दे की व्रिश्रासी का शुब अंक जो है वो पांच है और रंग आसमानी है तो वहीं व्रिश्रासी वाले जातकों के घर में सुख सुविधाओं में तो वृद्धी होगी लेकिन बताए हुए कुछ बातों का आप जरूर ध्यान रखे चलिया बात करेंगे मित्वन राफी की आज का राश्रीकल बताता है कि इस राश्री के जातक मानसिक रूप से खुशी और अनुभती होंगे नई जगहों पर भ्रमन पर जाएंगे मित्वों के साथ उतसाहित देखने को मिलेंगे साथी प्रतिसपरदा में आगे रहेंगे अपने विचारों में आपको कालिप निक्ताओं का समावेश देखने को मिल सकता है और साथ ही कुछ कारियों में भी आपको रूची देखने को मिल सकती है साथ ही इस दोरान किसी भी धार्वे की यात्रा पर आपके जाने की उम्मीद भी चताई जा रही है चलिए अब मेतुन राश्री के ग्राफिक्स पर भी नज़र डालते हैं जिसमें आपको फाइदे नुकसान और साथ ही शुब रंग और शुब अंग के बारे में आपको विस्तार से बताएंगे आज जातक के लिए सेहत में बना रहेगा उतार चरहाव नौकडी के सिलसले में नए पढ़ियास रहेंगे जारी मितुन राशी के जातक श्यामा तुलसी का पौधा अपने घर के अंगर में जरूर लगाए और साथ ही आज जातक को सस्वाल से कीमती तौफा मिलने की उमीद है मितुन राशी के शुब अंक जो है वे छे है और जो रंग है वो गुला भी बताया गया है अब ये आपको हम बता रहे थे मितुन राशी के बारे में अब बात करेंगे करक राशी के बारे में देखते हैं आज करक राशी वाले जातकों के दिन कैसा रहता है आज का राश्री फल बताता है कि इस राश्री के ज़ात तक सामाने रहेंगे कार्य स्थल पर काफी महनत करेंगे जिसका लाग आगे चल कर मेरेगा घल परिबार में खुशी बनी रहेगी खान पान में ध्यान देने के साथी अपने आस पास की स्वचता का भी ध्यान रखे आवश्रक खर्च करने से बचे वानिक पर भी सयम रखे और साथी सोच समझ कर बोले अनथा बेवजा विवादों में पढ़ सकते चले अब आपको बताते हैं क्या क्या फाइदे और नुकसान है साथी शुब अंक और शुब रंग के बारे में ग्राफिक्स के दरिये कर्क राश्री वाले जातक का आज सेहत अच्छा रहेगा साथी आज मल्टी नैशनल कंपनी से अच्छा ओफर मिलेगा आज घर में गंगा जल छिड़के तो अच्छा रहेगा और कानूरी मस्तों से दूर रहे तो अच्छा रहेगा साथी आपका शुब अंक है साथ और शुब रंग लाल है वहीं करके बाद बात करेंगे सिंग राश्री की और जानेंगे कैसा रहेगा सिंग राश्री वाली जातकों का आज का दिन आज का राश्री पर बताता है कि आज का दिन इस राश्री के जातक के कारुबार में मुनाफा रहेगा सभी कार्यों को आसानी से पढ़े होंगे और जिससे खुद पर विश्वास बढ़ेगा मांस तम्मान में व्रिद्धी होने के साथ ही बहुत प्रसंता रहेगी मांसी रूप से काफी हलका महसूस करेंगे और घर में सुख में वाता बरन रहेगा वही वर्निज्य गती वीधियों में रूची बढ़ेगने वाला है और साथी जीवन साथी से वैचारिक मत भेज दूर होंगे चलिए अब आपको बताते हैं नुकसान और फाइदे के बारे में साथी शुब रंग और शुब अंग के बारे में ग्राफिक्स के जरिये आज जातके परिवार वाले भावनाओं की कद्र नहीं करेंगे साथी बच्चों से घर में पौधे लगवाए दोस्त की वज़े से तकलीप हो सकती है शुब अंग आपका नौ है साथी शुब रंग आपका के सरिया है अब बात करेंगे कन्या राश्री की आज का राश्री पल बताता है कि इस राश्री के जातक कानूनी काडियों में सफलता मिल सकती है नई पडियोजनाओं में काम करन सकते हैं पडिवार में खुशी का वातरवन बना रहेगा सहजता और सरलता से आगे बरते रहेंगे मौसम में प्रतिकूलताओं को हलके में नाले अपने सीहत का अब जरूर ध्यान रखे चलिए अब बात करेंगे कैसे इस राकषि के जातकों को कैसे फाइदे और नुक्सान का सामना करना पर सकता है साथ ही इनका शुब रंग और शुब अंग कौन सा है कन्या राश्री के जातक आज सेहत अच्छा रहेगा, बेउजगार होने से निराशा बनी रहेगी, आज परिवार भी धन है, ऐसा जातक को महसूस होगा आज ज्वातक के साथ ही ज्वातक के माता पिता परेशान रहेंगे कन्या राश्री का शुब अंक तो है और रंग हरा और गुलाबी है अभी हम कन्या राश्री की बात कर रहे थे अब बात तुला राश्री की करते हैं आज का राश्री पल बताता है कि इस राश्री के ज्वातक अपने परिवार को लेकर चिंतित रहेंगे, कोद पर नियंतरन रखे, आर्थिक कोशिश बहतर बनी रहेगी लाइफ स्टाइल से जुड़ी वस्तों पर प्रती रुझान बढ़ेगा घर में सुख, सोड़्य और साथ ही सोड़्य बहुत भी बढ़ेगा और साथ ही बता दे कि किसी भी पुराने मित्र से मुलाकात भी हो सकती है वही अगर किसी का काम मे अर्चन आ रही है तो धहर पुरवत कार्य को पून करने का प्रयास करे तुला राशी वाले जातक आज इश्वर की क्रिपा से वेबसाय चलेगा आज की नौकरी में सहयोग परेशान करेगा आज वरत करेंगे तो धन का लाव होगा साथी माता के लिए सुख के साधन जुटाए शुब अंक आपका चार है और रंग पीला है तो वही तुला राशी वाले आप क्रोध पर नियंतरन रखे आर्थिक कोशिश बहतर बनी रहेगी अब बात प्रिष्चक राशी की करते हैं आज का राशी वाल बताता है कि आज इस राशी के जातक गुस्से पर काबू रखे अनेथा परिवार वालों के साथ विबाद हो सकता है करवी बातों को नजरंदास करें की कोशिश करें और साथी मेहनत और लगन से लक्ष की प्राप्ती में सफ़लता हसिल करें साथियों और वरिष्ट्रों को सहयोग मिलेगा साथी कार्य स्थल पर थोड़ा सहचेत रहने की आवशकता है किसी भी धार्मिक स्थल पर जाकर जरूत मंद को दान करें और साथी आत्यमिक शांती आपको मिलेगी इससे चलिए अब जल्दी से ग्राफिस के जड़िये आपको उपाय, नुकसान और शुब रंग और अंग के बारे में बताते हैं आज वेफसाई के लिए उतार चरहाव से भरा दिन रहेगा आज ज्वा तक सेहत सामानी रहेगा मनुरंजवन के छेतर में काम करेंगे तो लाफ मिलेगा, आज घर में केले का पौधा लगाए, शुब अंक साथ और रंग लमन है अब धनु राशी की बात करते हैं, आज का राशी पल बताता है कि इस राशी के ज्वा तक मिला जुला रहेगा, काफी प्रसंता रहेगी और साथी भाव्यता और साथी सभ्यता पर जोड रहेगा खर्च और निवेश बढ़ा हुआ रहेगा, लोगों से सरहाना मिलेगी और यात्रा में सतरता रहेगी साथी अंजान लोगों से करीबी बढ़ाने में सावधान रहे, दोस्तों के साथ मिलेगा और साथी उनके साथ समय बिताएंगे बिना वज़क किसी से विवाद करने से बची और बेवचा जगड़ा हो सकता है, धार में कारों की रोज़ान के तरफ रहेगा चले अब बताते हैं इसके क्या-क्या फाइदे और नुकसान है, साथी शुब अंग और शुब रंग के बारे में ग्राफिस के जरिये धन की आम दनी के साथ ही वेवसाय में प्रभावसाली लोगों का हस्त छेप रहेगा, आज सेहत में उतार चरहव देखने को मिलेंगे, ऑफिस के काम में मन लगेगा और यात्रा लाफ दायक होगी पीपल के व्रिक्ष का परिक्रमा करे, शुब अंग तीन और रंग के सरिया रहेगा अभी आपको धनु राशी के बार में बता रहे थे, अब मकर राशी की बात करेंगे आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी की जातक को अपने लक्षों को प्राप्त करने के लिए काम्याग होंगे नौकरी में तरक्की और वेफसाई में अच्छा मुनाफ़ा होने की संभावना है अपने ज्यान और बुद्धी से दूसरों का प्रभावित करेंगे और साथी सफलता और सहयोग से अच्छे संकेत है नई कोशिशों से भी सभी आको आकरशित करते वे आप नजर आएंगे साथी अनुशासन पर ध्यान रखे अपने स्वास्थ पर ध्यान दे और साथी बाहर का खाना खाने से अब जरूर बचे चले जल्दी से मकर राशि के ज्यातकों के उपाय, नुकसान और रंग और अंग की जान लेते हैं आज वेफसाई निवेस में ज्यातक का लाव होगा, सेहत के लिए ज्यातक अस्पताल में के चक्कर लगाएंगे नौकरी और पढ़ाई में सहयोगी साथ देंगे, घर में पौधे लगाए तो सकारात्मत्ता बनी रहेगी शुब अंक पाँच और रंग गुलाबी है आज का कुम राशी फल बताता है कि आज इस राशी जातक साकरात्मत पडिवर्तन लेकर आ सकता है आज में खर्च बढ़ने से बचे और साथी तनाव महसूस करेंगे आप साथी अनवैशक खर्चों पर नियंतरन जरूर आप करें आपकी जमेदारियों को अच्छे से निभाए समाज में सरहाना और साथी सम्मान की प्राप्ती होगी पडिवार के साथी समय बिताएंगे पडिजनों के साथ खुमने जा सकते हैं काम की विस्ता रहेगी और खान पान का भी ध्यान रखे क्योंकि स्वास्त खराब हो सकता है चले जल्दी से उपाए नुकसान और शुब रंग और अंक पर एक बार नज़र डाल लेते हैं कुम राशी वाले आज जातक वेबसाइक बढ़ेगा सेहत के मामले में सही दिन रहेगा जातक के संबंधों में गलत फैमियों घर बनाएगी आज जातक गुरु पूजा करेंगे तो लाफ मिलेगा शुब अंक आपका चार है और रंग लाल और अब अन्तिम राशी में राशी की बात करेंगे और जानेंगे कैसा रहेगा इस राशी के जातकों का दिन वाक्त पर ध्यान दे और बाहर का खाना खाने से आप जरूर बचे आप जानेंगे मीन राश्री के जातकों के लिए उपाय नुकसान साथी शुब रंग और अंग के बारे में आज धन के लिए कठिन परिश्रम करेंगे जातक का वैभाईग जीवन सफल रहेगा आज मा की बेमार पर सकते हैं और साथी शुब अंक आठ है और रंग ग्रे आज बोलते तारे में फिलहार इतना ही आगे